नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Bollywood के नशेड़ियों के समर्थन में उतरे NCB के नेता नवाब मलिक लगातार इस पूरे ड्रग केस में NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े पर तमाम झूठे आरोप लगा रहे हैं, तमाम फर्जीवाड़ा उनकी तरफ से किया गया, लेकिन अब जब अपने ही बुने जाल में फंस रहे हैं तो किस तरीके से तमाम बयानों से पलट रहे हैं। और अब उन्होंने इस पूरे मामले में uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को भी घसीट लिया है। नवाब मलिक ने कहा है कि दरअसल Bollywood को यूपीवुड बनाने की बड़ी साजिश हो रही है। नवाब मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि BJP पूरी तरीके से इस कोशिश में है कि Bollywood को मुंबई से बाहर निकाला जाए, इसी कारण वो ड्रग के जरिए Bollywood को बदनाम करने में लगी हुई है। साथ ही नवाब मलिक ने uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी नाम लिया। उन्होंने कहा कि योगी जी नोएडा में Film city बनाना चाहते हैं और इसलिए Bollywood को बदनाम किया जा रहा है ताकि मुंबई से निकलकर इसे यूपीवुड बनाया जा सके। तो नवाब मलिक आखिर नोएडा में Film city जो बन रही है एक भव्य प्रोजेक्ट है जिसका निर्माण जो है वो योगी आदित्यनाथ सरकार कर रही है, लेकिन उससे इतने ज्यादा डरे हुए क्यों हैं? ये सवाल लगातार देश की जनता भी अब नवाब मलिक से पूछ रही है कि आखिर नवाब मलिक का डर क्या है। uttar pradesh में जहां इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए तमाम प्रोजेक्ट चल रहे हैं, वैसे ही uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वहां Film city, एक बड़ी Film city का निर्माण करना चाहते हैं। हालांकि uttar pradesh में अभी भी नोएडा के सेक्टर 16 में Film city है, चूंकि वहां उतने स्टूडियो नहीं है, उतना ज्यादा भव्य जो कह सकते हैं कि एक इंतजाम है Film city के लिए वो नहीं किया जा सकता है। यही वजह है कि ये जो Film city का निर्माण uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं, कोशिश यही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाए और जिस तरीके से देश के दूसरे राज्यों में Film city बनी हुई है, फिर चाहे बात हैदराबाद की रामोजी Film city की की जाए या फिर पंजाब की Film city की की जाए, जहां एक अलग ही Film city बनाई गई है और तमाम देश के अलग-अलग राज्य इन तमाम Film city के जरिए कहीं ना कहीं अपने राज्य का जो एक संस्कृति है, जिस तरीके की फिल्में वहां बनाई जाती हैं, वो कहीं ना कहीं उसे मजबूती मिले, अपने वहां का जो सिनेमा है वो मजबूत हो। यही कोशिश में फिलहाल uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी हैं। लेकिन जब से uttar pradesh में Film city का निर्माण की बात हुई है तब से इस प्रोजेक्ट की नींव रखी गई है। लगातार उद्धव ठाकरे सरकार बौखलाई हुई है। आपको बता दें, ना सिर्फ NCB नेता नवाब मलिक जो कि उद्धव ठाकरे सरकार में मंत्री हैं, उनका ये बयान सामने आया है, बल्कि इसी पूरे मामले में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे भी बयान दे चुके हैं। आपको बता दें, हाल ही में uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुंबई के दौरे पर गए थे और उस वक्त वहां उन्होंने Film city इन्वेस्टर्स के साथ बैठक की थी और वो कई एक्टर से उनकी मुलाकात हुई थी। लेकिन इसको लेकर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि कंपटीशन होना अच्छी बात है, लेकिन चिल्लाकर धमकाकर कोई लेकर जाना चाहेगा तो मैं वो नहीं होने दूंगा। ये बयान उनकी तरफ से दिया गया था। डर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये डर क्यों है? क्या ये डर ड्रग माफियाओं की वजह से है? जिस तरीके से Bollywood में लगातार ये पूरा ड्रग कनेक्शन गहराया हुआ है, ये पूरा Bollywood में ड्रग नेक्सस चल रहा है, आखिर ये किसकी शह इसे मिली हुई है? ये तमाम बड़े सवाल हैं जो देश की जनता लगातार उद्धव ठाकरे सरकार से पूछ रही है। Bollywood में जिस तरीके से इन नशेड़ियों के समर्थन में उद्धव ठाकरे सरकार उतरी हुई है, NCB की कार्रवाई को वो गलत बता रही है। NCB जानबूझकर इन ड्रग माफियाओं और इन नशेड़ियों को फंसा रही है। ये तमाम बयान उनकी तरफ से दिए जाते हैं। तो क्या इस पूरे ड्रग नेक्सस को वो अपनी कमाई का जरिया Bollywood में बना रहे हैं? ये बड़े सवाल हैं जो लगातार उठ रहे हैं। जिस तरीके से अब नोएडा में Film city का विरोध किया जा रहा है और नवाब मलिक लगातार इसका कड़ा विरोध कर रहे हैं। पहले भी उनकी तरफ से बयान दिया गया है और अब एक बार फिर से उन्होंने इस तरीके का बयान दिया है। BJP पर निशाना साधते हुए नवाब मलिक ये कह रहे हैं कि दरअसल BJP की ये साजिश है कि ड्रग के बहाने Bollywood को मुंबई से बाहर किया जा सके। लेकिन जाहिर तौर पर ये पूरी तरीके से जो फिल्म कलाकार हैं, जो फिल्मकार हैं, उन पर निर्भर करता है कि वो कहां अपनी फिल्में बनाना चाहते हैं, जहां उन्हें अच्छी सुविधाएं मिलेंगी, जहां अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर मिलेगा, जहां अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, वहां फिल्मों की शूटिंग होती है। जाहिर तौर पर फिर चाहे वो हैदराबाद की रामोजी Film city हो या फिर पंजाब में अलग Film city, इसके अलावा साउथ में अगर बात की जाए तो जिस तरीके से साउथ सिनेमा है, तो इस तरीके से ही अगर uttar pradesh में इस Film city का निर्माण हो रहा है, अगर वहां भोजपुरी फिल्मों से लेकर तमाम जो वहां की फिल्में हैं उन्हें कहीं ना कहीं मजबूत करने के लिए, उस सिनेमा को मजबूत करने के लिए ये कदम उठाया जा रहा है, तो उद्धव ठाकरे सरकार को इतनी ज्यादा तकलीफ क्यों हो रही है? आपको बता दें, NCB नेता नवाब मलिक ने ना सिर्फ वो नोएडा में जो Film city बन रही है उसको लेकर टेंशन में दिखे, उसको लेकर उन्होंने ये बयान दिया, बल्कि इसके अलावा NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े, जिन पर वो तमाम आरोप लगा रहे हैं, जिनके जाति प्रमाण पत्र से लेकर उनका तमाम जो आ, उनका बर्थ सर्टिफिकेट था वो उन्होंने निकाला और किस तरीके से फर्जीवाड़ा उनकी तरफ से किया गया, लेकिन अब उन पर भी जांच की आंच आ सकती है। यही वजह है कि कहीं ना कहीं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लगातार सफाई पेश कर रहे हैं।
अब जिस तरीके से समीर वानखेड़े ने बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख कर लिया है, उन्होंने साफ तौर पर बॉम्बे हाई कोर्ट में ये कहा है कि जो उन पर आरोप लगाए गए हैं, फिर चाहे वो वसूली के आरोप हो या जिस तरीके से नवाब मलिक ने तमाम झूठे आरोप लगाए हैं कि वो पहले मुस्लिम थे, नौकरी पाने के लिए वो दलित बने, इसके अलावा उनके जो पर्सनल अटैक उन पर किए गए हैं, इन तमाम आरोपों की सीबीआई जांच होनी चाहिए, ये साफ तौर पर उनकी तरफ से कहा गया है। और जाहिर तौर पर अगर सीबीआई जांच होती है तो नवाब मलिक पूरी तरीके से बेनकाब होंगे। यही वजह है कि एक बार फिर नवाब मलिक सामने आए हैं और कह रहे हैं कि दरअसल NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े अपनी गिरफ्तारी से सुरक्षा की मांग करते हुए उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख किया है, क्योंकि उन्हें डर था, ये नवाब मलिक की ओर से कहा गया है। उन्होंने कहा कि ये व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है। उन्होंने कहा है कि जो भी आरोप मैंने समीर वानखेड़े पर लगाए हैं वो सबूतों के साथ लगाए हैं, लेकिन ये सबूत कितने झूठे हैं ये लगातार सच्चाई सामने आ रही है। फिर चाहे बात समीर वानखेड़े के दुबई दौरे की की जाए, जहां झूठी तस्वीरें शेयर कर नवाब मलिक ने यह दावा किया कि समीर वानखेड़े दुबई गए थे और वहां उन्होंने फिल्म कलाकारों से वसूली की है, वो आरोप झूठा साबित हुआ। इसके अलावा आपको बता दें, जो उन्होंने बर्थ सर्टिफिकेट जारी करते हुए उनके पिता का गलत नाम बयान किया, वो भी पूरी तरीके से झूठा साबित हुआ। उनके पिता का नाम दाऊद नहीं था, बल्कि उनके पिता का नाम ज्ञानदेव वानखेड़े था। ये खुद उनके पिता की ओर से ही खुलासा किया गया है और जो असली डॉक्यूमेंट है वो सामने रखा गया है। तो नवाब मलिक के इस फर्जीवाड़े की पोल लगातार खुल रही है। नवाब मलिक पर छह से ज्यादा एफआईआर कुल मिलाकर दर्ज हो चुकी है, जिनमें मुश्किलें जाहिर तौर पर बढ़ेंगी और जांच नवाब मलिक की होगी। यही वजह है कि इस तरीके का डर, इस तरीके की टेंशन, बौखलाहट लगातार नवाब मलिक के बयानों में देखने को मिल रही है। एक के बाद एक नवाब मलिक नए नाम सामने ला रहे हैं, लेकिन नाम भी किस तरीके से उनमें भी फर्जीवाड़ा किया गया है, ये हाल ही में हमने देखा जब प्रभाकर सैल का वो हलफनामा जिसमें उन्होंने सैम डिसूजा का जिक्र किया था, लेकिन वो सैम डिसूजा कोई और ही शख्स निकला और किस तरीके से झूठे आरोप वसूली के समीर वानखेड़े पर लगाए गए, इसका भी लगातार पर्दाफाश हो रहा है। तो नवाब मलिक के, के झूठ और ये फर्जीवाड़ा लगातार इसकी पोल खुल रही है। हालांकि हाल ही में नवाब मलिक की ओर से एक और ट्वीट किया गया था जिसमें उन्होंने एक दाढ़ी वाले का जिक्र किया था और अब उन्होंने उस दाढ़ी वाले शख्स के नाम का खुलासा कर दिया है। उन्होंने आ, कहा है कि दरअसल उस दाढ़ी वाले शख्स का नाम काशिफ खान है। दरअसल नवाब मलिक पहले ये कह रहे थे कि मुंबई के क्रूज पर कोई रेव पार्टी नहीं हुई है, लेकिन जब वो अपने बयानों में फंसे, जब जांच की आंच उन पर आई, तो उसके बाद नवाब मलिक अपने बयान से पलटे और उनकी तरफ से ये कहा गया कि दरअसल एक ड्रग माफिया ने इस पार्टी को ऑर्गेनाइज किया था और रेव पार्टी हुई थी और उस शख्स का नाम अब नवाब मलिक ये कह रहे हैं कि काशिफ खान है और दावा ये कर रहे हैं कि वो फैशन टीवी का india हेड है जो कि क्रूज पर इवेंट ऑर्गेनाइज करता है। इसके अलावा नवाब मलिक ने काशिफ पर कई गंभीर आरोप भी मढ़ दिए हैं। ये कह रहे हैं कि समीर वानखेड़े के साथ काशिफ के लिंक हैं, इसलिए उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। तो ये आर्यन खान और इस पूरे ड्रग कनेक्शन में किस तरीके से NCB की जांच को प्रभावित किया जाए, किस तरीके से अपने दामाद समीर खान को इस पूरे ड्रग नेक्सस से बाहर निकाला जाए, मुश्किलें उसकी कम की जाए, यही तमाम कोशिश में फिलहाल नवाब मलिक लगे हुए हैं। अगर Bollywood में इस ड्रग नेक्सस में NCB को सफलता हाथ नहीं लगती है, यही कोशिश में नवाब मलिक फिलहाल लगे हुए हैं कि किस तरीके से NCB की के पूरी जांच को प्रभावित किया जाए, किस तरीके से Bollywood में इस पूरे ड्रग नेक्सस को NCB ध्वस्त ना कर पाए। यही तमाम कोशिशें हैं जो फिलहाल नवाब मलिक की ओर से जारी हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े अभी भी अपनी कार्रवाई में लगे हुए हैं और जो उन पर आरोप लगाए गए हैं उसकी जांच NCB के जो डीडीजी हैं ज्ञानेश्वर सिंह वो कर चुके हैं। चार घंटे की पूछताछ के बाद उन्होंने ये कहा था कि इस पूरे ड्रग नेक्सस को खंगालने का काम NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े ही करेंगे। लेकिन जो धमकियां उन्हें मिल रही थी नौकरी से निकालने की, जेल भेजने की नवाब मलिक के द्वारा, तो हो सकता है कि नवाब मलिक या उद्धव ठाकरे सरकार पुलिस का गलत इस्तेमाल करते हुए उनकी गिरफ्तारी किसी भी वक्त करा ले। लेकिन अब बॉम्बे हाई कोर्ट से उन्हें राहत मिली है और बॉम्बे हाई कोर्ट ने यह कहा है कि समीर वानखेड़े की गिरफ्तारी से तीन दिन पहले नोटिस देना होगा, अचानक उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। इस ऐसे मामले लगातार मुंबई और महाराष्ट्र में देखने को मिले हैं जब अचानक लोगों को झूठे केस में गिरफ्तार किया गया है। फिर चाहे वो रिपब्लिक टीवी के editor in chief Arnab Goswami की गिरफ्तारी हो या फिर केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया था उनकी गिरफ्तारी हो, तो ये तमाम ऐसे मामले हैं महाराष्ट्र में जो लगातार दिखाते हैं कि किस तरीके से मुंबई पुलिस का गलत इस्तेमाल, सत्ता का दुरुपयोग महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे सरकार की ओर से किया गया है, उनके मंत्रियों की ओर से किया गया है। उनके मंत्रियों के लिए महाराष्ट्र में कोई कानून नहीं है, लेकिन अवैध गिरफ्तारियों का दौर महाराष्ट्र में लगातार जारी है। जिस तरीके से मुंबई पुलिस का गलत इस्तेमाल करते हुए उद्धव ठाकरे ने अर्नब गोस्वामी से लेकर केंद्रीय मंत्री को गिरफ्तार किया।
और यही वजह है कि अब समीर वानखेड़े बॉम्बे हाईकोर्ट का रुख उनकी तरफ से किया गया है, लेकिन नवाब मलिक की ये घटिया बयानबाजी अभी भी जारी है। लेकिन नवाब मलिक जो ये सोच रहे हैं कि इस पूरी बयानबाजी के से वो बच जाएंगे या फिर इस तरीके से CM योगी आदित्यनाथ को घेर कर वो इस पूरे मामले से बच जाएंगे, लोगों का साफ तौर पर यह कहना था कि समीर वानखेड़े जैसे ईमानदार अधिकारी पर जो आरोप लगाए गए हैं वहां तक ठीक है, उसकी जांच हो रही है, लेकिन जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ जो कि uttar pradesh के मुख्यमंत्री हैं उनका नाम घसीटा गया है वो ठीक नहीं है। योगी आदित्यनाथ एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो आ, बड़े एक्शन के लिए जाने जाते हैं और जाहिर तौर पर अगर नवाब मलिक इस तरीके के झूठे आरोप लगाएंगे तो खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ सकता है। तो फिलहाल मुश्किलों में नवाब मलिक है और यही वजह है कि BJP पर निशाना साधते हुए ये Bollywood से यूपीवुड तक का जिक्र उनकी तरफ से किया जा रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।